Hello friends, once again welcome on IM A CHEMIST। आज हम लोग 18 ग्रुप एलिमेंट्स जो Inert Gases है उसके बारे में कुछ क्वेश्चन आंसर हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। तो first question, the possible atomic number for the seventh gaseous element will be. तो यहाँ पे चारों एटॉमिक नंबर गिवन है और बोला जा रहा है कौन सा यहाँ पे सेवेंथ जो नोबेल गैसेस हैं। तो हम लोग को पता है जो अन अन ऑक्टियम 118 जो हम लोग की जो लास्ट जो क्या है Inert Gas है, ठीक है, या नोबेल गैस है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा option A, which was recognized as the element in December 2015 is predicted to be noble gas, but this fact is not confirm. तो अभी तक ये कंफर्म भी नहीं हुआ है जो ये कम्प्लीटली नोबेल गैस है, ठीक है, जो 2015 में। तो ये क्या होगा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा आंसर वही, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ओके, तो वेपर डेंसिटी क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन था इसकी जो आंसर होगा, तुम लोग वीडियो को थोड़ा पॉज करना और पॉज करके तुम लोग सोच सकते हो इसके आंसर को। The, the new gas is one one octium या 118, ठीक है। इसकी जो डेंसिटी दिखा जा रहा है वेपर डेंसिटी 10.1 है, बट ये क्या है, इंफॉर्मेटिव है कम्प्लीटली, इसको तुम्हें याद रखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो। रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो है is kept in a vessel, the atmosphere around it is rich with, ठीक है। तो अगर तुम रेडियम को रखोगे, ठीक है, तो रेडियम क्या करेगा, अपने एक अल्फा डीके करेगा। क्या करता है रेडियम, अपना, अ, अल्फा डीके करता है, ठीक है। अल्फा ये जो हीलियम पार्टिकल है ना, ये बेसिकली तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा एक अल्फा पार्टिकल है, अल्फा पार्टिकल, ठीक है। तो helium is the second lightest gas after hydrogen, okay. तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 जो ए होगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है, ठीक है, चारों ऑप्शन गिवन है, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो और बताओ यहाँ पे आंसर क्या हो सकता है। तो अगर रेडियम को हम लोग ब्रेक करेंगे, ठीक है, तो हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग का, अ, यहाँ पे डिसइंटीजर्स, डिसइंटीजर्स मतलब बेसिकली क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है, ठीक है, क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है। तो ब्रेक होकर क्या करेगा, दो Inert Gas फॉर्म करेगा। वो किसके लिए होता है, ओनली रेडियम के लिए होता है। मतलब रेडियम जो Inert Gas है क्या कर रहा है, ये ब्रेक हो रहा है और ब्रेक होकर यहाँ पे क्या कर रहा है, जो दो Inert Gas है, दो Inert Gas में यहाँ पे फॉर्म हो रहा है।
यहाँ पे बोला गया है डायमैग्नेटिक इन नेचर, तो डायमैग्नेटिक तुम्हें पता है यहाँ पे डायमैग्नेटिक मतलब जिसका मैग्नेटिज्म नहीं होता है, और O2 होता है एक एक्सेप्शनल, तुम्हें पता है O2 होता है पैरामैग्नेटिक, बिकॉज इसकी जो एंटी बॉन्डिंग होता है, इसके एंटी बॉन्डिंग में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन ऐसे रहता है, ठीक है, ट्रिपलेट स्टेट में, तो ये तुम्हारा पैरामैग्नेटिक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ऑप्शन टू को देखें, ठीक है, option two N O two, N O two भी तुम्हारा क्या करता है, पैरामैग्नेटिक होता है, ठीक है, एन ओ टू डॉट होता है, जिसके लिए क्या होता है, एन ओ टू डॉट, दो एन ओ टू डॉट मिलकर क्या होता है, एन टू ओ फोर का फॉर्मेशन कराता है, ठीक है। और जो एफ ई टू प्लस का देखोगे, एफ ई क्या है, एफ ई तुम्हारा F E two plus basically four S two, three D six होता है, argon four S two three D six जो एफ ई का कॉन्फ़िगरेशन होता है, वहाँ से अगर दो इलेक्ट्रॉन निकाला जाए तो क्या बनेगा, आर्गॉन, थ्री डी सिक्स बन जाएगा। तो थ्री डी सिक्स को अगर लिखा जाए एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे बेसिकली क्या है तुम्हारे चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होगा, ये भी तुम्हारा पैरामैग्नेटिक इन नेचर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर कौन होगा, ओनली जो डायमैग्नेटिक होगा वो होगा हीलियम वन एस टू, जो कॉम्प्लीटली पेयर्ड अप है। तो एक ये वाला जो रिएक्शन था एक्स सी ओ थ्री, अगर इसको डिसोसिएट किया जाए तो बेसिकली क्या करता है, जेनॉन और तीनों ऑक्सीजन गैस रिलीज करता है, ठीक है। ये कम्प्लीटली इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन था, जो तुम्हारा आंसर क्या होगा, आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। अगर तुम एक्स सी ओ थ्री को ब्रेक करते हो तो जेनॉन और तीनों ऑक्सीजन गैस क्या होता है, रिलीज हो जाता है। तो अगर एक्स सी ओ एफ टू को देखा जाए, एक्स सी एफ टू में क्या है, यहाँ पे जो एक्स सी है माइनस टू है और जो दो ऑक्सीजन है ऑक्सीजन का भी माइनस टू है, तो ऑब्वियसली जेनॉन का क्या होगा, जेनॉन का तुम्हारा प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है। जेनॉन का क्या हो जाएगा, प्लस फोर, क्योंकि दो फ्लोरीन माइनस टू और ऑक्सीजन का माइनस टू, तो जेनॉन क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली प्लस फोर, तो आंसर बन जाएगा सी। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है, the following are some statement about the noble gases. Their water solubility increase from helium to xenon, they are monoatomic gas, their density increase from helium to xenon, their ionization potential value decrease from helium to xenon, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी स्टेटमेंट है, all statement are true statement inert gas के बारे में। देखो इनर्ट गैस की जो है ना, हीलियम टू अगर तुम डाउन द ग्रुप जाओगे, helium, neon, argon, krypton, xenon, तो क्या होगा, यहाँ पे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाएगा, ठीक है। मॉलिक्यूलर वेट अगर इंक्रीज करेगा तो क्या होगा, जितने डाउन द ग्रुप तो ऑब्वियसली मॉलिक्यूलर वेट इंक्रीज हो रहा है, तो उसकी जो सॉल्युबिलिटी है, सॉल्युबिलिटी क्या होगा, कॉन्टिन्यूअसली इंक्रीज होगा। तो ऑप्शन वन तो बिल्कुल सही है।
उसके बाद है मोनो एटॉमिक, हम लोग को पता है helium, neon, argon, krypton, xenon, ये सब मोनो एटॉमिक ही एग्जिस्ट करता है। Their density increase, helium to xenon obviously down the group क्या होता है, साइज इंक्रीज हो जाता है और उसकी जो डेंसिटी है वो भी इंक्रीज हो जाता है। Their ionization potential value decreases, obviously down the group क्या होता है, साइज तुम्हारा कॉन्टिन्यूअसली इंक्रीज होता है और कॉन्टिन्यूअसली साइज इंक्रीज होने के कारण से जो जेड इफेक्टिव है, अट्रैक्शन फोर्स, वो डिक्रीज हो जाता है और इलेक्ट्रॉन को तुम इजीली क्या कर सकते हो, रिलीज कर सकते हो, ठीक है। तो क्या होगा, डाउन द ग्रुप तुम्हारा जो आयोनाइजेशन पोटेंशियल की वैल्यू है वो कॉन्टिन्यूअसली डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे चारों जो स्टेटमेंट है ऑल आर करेक्ट स्टेटमेंट। तो यहाँ पे दोनों स्ट्रक्चर हैं, दोनों स्ट्रक्चर के बारे में यहाँ पे स्टेटमेंट पूछा गया है, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, मुझे ये जो दोनों स्ट्रक्चर है ना, इस स्ट्रक्चर को देखना है। ये होता है एक्स सी एफ टू का स्ट्रक्चर, ठीक है, और ये होता है तुम्हारा जो एक्स सी ओ एफ फोर का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो अगर इन दोनों स्ट्रक्चर को देखा जाए, ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या सही आ रहा है, बोथ आर करेक्ट, एक लीनियर है और एक स्क्वायर प्लानर है। एक मिनट, यहाँ पे एक गलती, गलत स्ट्रक्चर दिया गया है, यहाँ पे ऑक्सीजन हो, यहाँ पे लोन पेयर होगा, ठीक है, यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं होगा, यहाँ पे ऑक्सीजन आ चुका था। ये बेसिकली एक्स सी एफ फोर पूछा था, तो एक्स सी एफ फोर यहाँ पे स्क्वायर प्लानर होगा, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं होगा, यहाँ पे लोन पेयर होगा, क्योंकि लोन पेयर को हम लोग काउंट नहीं करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, बोथ आर करेक्ट, x C F two तुम्हारा लीनियर स्ट्रक्चर और एक्स सी एफ फोर तुम्हारा स्क्वायर प्लानर स्ट्रक्चर है, ओके। तो यहाँ पे एक्स सी एफ फोर के बारे में चार स्टेटमेंट गिवन है। It is the hygroscopic, it is the explosive nature, it is the square planar shape, the bond of its form DP overlapping. तो अगर हम लोग एक एक करके स्ट्रक्चर को देखेंगे तो एक्स सी एफ फोर का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है, जहाँ पे हम लोग देखते हैं जेनॉन की जो डी ऑर्बिटल और ऑक्सीजन की जो पी ऑर्बिटल, इसकी ओवरलैप होता है, तो डी पी ओवरलैप होता है, सही है, ठीक है। और जो तुम्हारा ऑप्शन ए ना, हाइड्रो हाइड्रोजिस्कोपिक, मतलब ये क्या होता है, हाइड्रोजन के साथ बहुत ज़्यादा रिएक्शन करता है, तो ये गलत है, ठीक है। और it is the explosive nature, ये बिल्कुल सही है, ये बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव करता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव करता है। और यहाँ पे बोला गया it is a square planar, but basically X C F four क्या है, टेट्राहेड्रल है। यहाँ पे जो स्ट्रक्चर गिवन है ना, ये बेसिकली स्ट्रक्चर ऐसे एग्जिस्ट करता है, is a tetrahedral shape, okay, that is a tetrahedral shape. और यहाँ पे स्क्वायर प्लानर बोला गया था। और the, the bonds of its form D P overlapping, जो बिल्कुल सही है, स्ट्रक्चर से पता चल जाता है, मतलब टू और फोर जो है ये बिल्कुल तुम्हारा क्या है, सही आंसर है।
यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेंट कौन है, ठीक है, ऑक्सीडेंट, तो एक सी एफ टू यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लोरिनेटिंग और ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट है, ठीक है। Among the fluorination reaction the xenon fluoride undergoes air oxidative fluorination, ठीक है। यहाँ पे एक रिएक्शन गिवन है जहाँ पे देखा गया है ये क्या कर रहा है, फ्लोरीन को डोनेट कर रहा है, ठीक है। फ्लोरिनेटिंग रिएजेंट की मतलब है जो फ्लोरीन डोनर करता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एरोमेटिक कंपाउंड में भी फ्लोरीन डोनेट करता है, बेसिकली एक एरोमेटिक फ्लोरिनेशन की रिएक्शन है। फ्लोरिनेटिंग की बेसिकली मीनिंग है फ्लोरीन डोनर करेगा, फ्लोरीन डोनेट करेगा अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाता है XeF2 जो होता है ना, स्ट्रॉन्ग फ्लोरिनेटिंग रिएजेंट होता है और XC को आराम से दे देता है और जेनॉन का निकल देता है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगर एक सी ओ थ्री और एक सी ओ फोर, ओ फोर में पूछा गया कितने P pi P pi back bonding है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए यहाँ पे तीन P pi P pi bonding है और यहाँ पे फोर, तो ये आंसर क्या हो जाएगा, थ्री और फोर। तो थैंक यू, ये तुम्हारा था Inert Gases की क्वेश्चन आंसर। आई थिंक तुम लोगों को थोड़ा हेल्प होगा इन सारी क्वेश्चंस। तुम लोग की अगर कोई भी क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं उसके ऊपर क्वेश्चन डालूंगा। All the best, take care and bye bye.